नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो क्लास में हम देखेंगे 50 प्रश्न राजस्थान GK के, जो आपके हर परीक्षा में उपयोगी रहेंगे, चाहे वो आगामी पटवार हो, आर एस प्री हो, सेकंड ग्रेड हो, फर्स्ट ग्रेड हो इत्यादि। तो हमारा राजस्थान कक्षा छः सात आठ इसका सोर्स है, उससे ये तैयार किए गए हैं। संजय पाल चौराना सर ने इनको तैयार किए हैं और हम शुरू करते हैं, व्याख्या भी करेंगे। पचास प्रश्न। राजस्थान की भौगोलिक स्थिति से संबंधित असंगत है। तो देखिए, पहले जो संगत है उनको हम देख लेते हैं। भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में है राजस्थान। कुल क्षेत्रफल तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर है। ये मील में कितना है, कितने मील है, कमेंट करें, देखें आपका ज्ञान देखते हैं। सबसे पूर्वी और सबसे छोटा जिला धौलपुर है, नो डाउट। उत्तर से दक्षिण विस्तार आठ सौ उनहत्तर न होके कितना है, आठ सौ छब्बीस, यानी राजस्थान का उत्तर से दक्षिण जो है वो विस्तार कम है, पूर्व से पश्चिम ज़्यादा है आठ सौ उनहत्तर, यानी राजस्थान हाइट में छोटा है, ओछा है, ऐसे आप याद रख लेना, यानी आठ सौ छब्बीस और आठ सौ उनहत्तर, क्लियर। और अब आप कहेंगे कि, कि इनकी पीडीएफ कहाँ है, तो ये 500 प्रश्न की पीडीएफ है जिसमें कक्षा छः से दस तक के 500 प्रश्नों का सेट है ये। तो इसकी हमने एक बुकलेट भी छपवाई थी, दस हज़ार बुकलेट विद्यार्थियों को डिस्ट्रीब्यूट करवाई थी, और इसकी पीडीएफ जो है वो यस गुरु ऐप के ऊपर खोलते ही उसकी जो ऊपर स्लाइड चलता है वहाँ पे क्लिक करके ले सकते हैं। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मैं दे दूंगा, ठीक है, और टेलीग्राम पर भी भेज दूंगा। ओके, अगला, कौन सा जिला संभाग से संगत नहीं है? तो संभाग जोधपुर, तो जोधपुर संभाग में पाली है, बाड़मेर है, जालोर है, खुद जोधपुर है, ठीक है। और इसमें जो है जोधपुर संभाग है ना, ये क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संभाग है। कोटा है तो ये हाड़ौती वाला क्षेत्र है, बूंदी, बारां, झालावाड़ ये इसमें है। उदयपुर में करौली, प्रतापगढ़, राजसमंद, तो ये करौली जो है ना ये मैच नहीं खा रहा। करौली कौन से संभाग में है, कमेंट करके बताओ। अब है अजमेर, तो टोंक, नागौर, भीलवाड़ा और अजमेर। तो जोधपुर में छः ज़िले हैं और उदयपुर वाले में भी छः ज़िले हैं। कौन से विकल्प के ज़िले निकटवर्ती नहीं है? तो निकटवर्ती मतलब जैसे, चलो इनको थोड़ा जूम कर देते हैं ना, आपके इजी रहे, आंखों पे जोर नहीं पड़े, इको आई फ्रेंडली बना देते हैं। कौन से विकल्प के ज़िले निकटवर्ती नहीं है? तो हनुमानगढ़ चूरू पास पास है, डूंगरपुर प्रतापगढ़ है, टोंक और बूंदी है, जैसे जयपुर, जयपुर के नीचे टोंक, फिर कोटा बूंदी, झुंझुनू और अलवर ये जो है पास पास नहीं है। असत्य कथन को चुने। राजस्थान की स्थलीय सीमा की सीमा जो है पाँच हज़ार नौ सौ बीस किलोमीटर है, ठीक है।
और राजस्थान की स्थलीय सीमा हो गया ना 5920 और ये है राजस्थान की सबसे लंबी सीमा बनाने वाला राज्य उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश न होके मध्य प्रदेश है, क्लियर। और राजस्थान की पाकिस्तान से लगने वाली सीमा 1070 है। आ, सबसे बाद में सूर्यास्त जैसलमेर ज़िले में होता है, क्योंकि देखो सबसे पहले होता है धौलपुर में और सबसे बाद में सूर्योदय होता है जैसलमेर में। अब सूर्य अस्त उल्टा कर लो, सबसे पहले होगा धौलपुर में और सबसे लास्ट में होगा जैसलमेर में, क्योंकि जहाँ लेट होगा वहीं लेट अस्त होगा। असंगत को चुने, तो ये असंगत है और ये इसका सही उत्तर है। जांगल, जांगल प्रदेश की राजधानी अहिछत्रपुर थी। मत्स्य का उल्लेख ऋग्वेद में भी आता है, महाभारत में भी है। सूरसेन की राजधानी मथुरा थी। ये प्रश्न तो आता ही रहता है दोस्तों, अभी एच एम में भी आया, रिट में भी आया, ये राजधानियों वाला। सोलह महाजनपद है, उनकी राजधानी आप रट लो। मैंने एक वीडियो बना रखा है शॉर्ट वीडियो में, वो आप देख लेना ट्रिक से। सीवी राजस्थान के उत्तर पूर्व नहीं, सीवी दक्षिण में था। ये जो चित्तौड़गढ़ है ना, नगरीर, वो। मालवों की दिग्विजय का यूप अभिलेख कहाँ मिला है? और ये प्रश्न कहाँ से दोस्तों, देखो लेवल कक्षा छः सात आठ, आप सोचते हैं कि तो छोटे बच्चों की किताबें हैं, तो छोटी छोटी किताब आई है तीन पतली पतली, तो उन किताबों से तैयार क्वेश्चन आई है। ये नहीं कि उसमें एक्स्ट्रा फैक्ट जुड़े, केवल किताब से। तो मालवों के दिग्विजय का यूप अभिलेख भीलवाड़ा में मिला है, भीलवाड़ा याद रखना। मेवात में शामिल जिले तो अलवर और भरतपुर है। कौन सा सही है, ये हमने क्या किया पता है, ये दो ऑप्शन, ये ऑप्शन कहाँ गए इसके पता आपको? ये हमने एक अलादीन का चिराग टेस्ट सीरीज चलाई थी रीट के लिए, जिसमें करीब 5000 प्रश्न दिए थे। फिर एक ये पीडीएफ भी निकाली थी अलग से राजस्थान GK की, तो हमने फास्ट रिवीजन के लिए ऑप्शन हटा दिए थे ताकि स्टूडेंट जल्दी जल्दी रिवीजन कर सकें। इसमें 24 पेज है, आप चाहो तो इसका प्रिंट भी करवा लेना, ठीक है। टेलीग्राम पर मैं भेज दूंगा पीडीएफ, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। कौन सा सही है? घटियाला अभिलेख में प्रतिहारों का इतिहास वर्णित है, सभी सही है तो आप याद कर लो। घटियाला अभिलेख है, उसमें प्रतिहारों का इतिहास वर्णित है। बिजोलिया शिलालेख में चौहानों का इतिहास वर्णित है और इसमें उनको ब्राह्मण भी बताया है। चीरवा शिलालेख रावल समर सिंह के युग की जानकारी देता है, समर सिंह चीरवा, तो इसे आप याद रखें इसको। और 50-50 क्वेश्चन के मैं 10 वीडियो बनाऊंगा जिसमें ये 500 क्वेश्चन व्याख्या सहित आपको हल करवा देंगे और रिवीजन के लिए पीडीएफ है ही। पृथ्वीराज विजय जयनाक, देखो जय विजय याद रखना। कानड़देव प्रबंध पद्मनाभ की है, जालोर का शासक था। हमीर महाकाव्य दलपत सिंह का नहीं है, किसका है? नयन चंद्र सूरी का है।
ये हमीर रणथंभौर वाला शासक है ना, उसके लिए। वंश भास्कर सूर्यमल मिश्रण का है। कर्नल जेम्स टोड की कृति, कर्नल जेम्स टोड की कृति है पश्चिमी भारत की यात्रा है एक तो, एक है annals and antiquities of Rajasthan. अभी ध्यान रखना करंट अफेयर में जो ये जो annals and antiquities of Rajasthan है, इसके ऊपर एक अंग्रेज है, वो इसकी कोई नई कृति लिख रहा है, मतलब इसके ऊपर कुछ इसका, तो उसको कर्नल जेम्स टोड अवार्ड भी मिला है जो दिया जाता है ना हर साल वो। आगे चलें, दस क्वेश्चन हो गए हैं। राजस्थान के प्राचीन सभ्यता स्थल से असंगत कौन सा है? तो बालाथल भीलवाड़ा नहीं है, बालाथल कहाँ पर है? उदयपुर में है। ठीक है, इस सभ्यता की खोज किसने की, याद आ रहा है आपको? बालाथल की खोज किसने की? क्वेश्चन पूछा गया था कॉलेज Lecturer में, पिछले वाले में। तो बालाथल की खोज की थी V N Mishra, V N Mishra ने। कालीबंगा हनुमानगढ़ में है, देखो काली माता है, हनुमान जी देवता है, इसे याद रखें। गणेश्वर सीकर में है, क्योंकि यहाँ कंफ्यूज हो जाता है कई बार विद्यार्थी, गंगानगर ऐसे। गणेश्वर जो ताम्र सभ्यताओं की जननी, बैराठ जयपुर में है, विराटनगर। किस स्थल से लोहा गलाने की भट्टियों के चिन्ह मिले हैं? तो बैराठ और बालाथल। सुनारी में भी मिले हैं, नाम है सुनारी, सोचते हैं सुनार का काम होगा झुंझुनू, मगर लोहा की। तो बैराठ जयपुर में है और बालाथल अभी अभी पड़ा उदयपुर में। तो कालीबंगा में क्या प्राप्त नहीं हुआ है? तो अशोक अभिलेख तो प्राप्त नहीं हुआ, आप जानते हैं अच्छे से, अशोक अभिलेख तो प्राप्त हुआ है बैराठ में। तो हाथी दांत का कंगा, क्या बात है, कांस्य का दर्पण, तांबे का बेल, इसके अलावा वक्राकार ईंट, वो यहाँ इसलिए नहीं दी कि जो किताब के अंदर थे ना ऑप्शन उसी अनुसार लिया है। वक्राकार ईंट मिली है, जूते हुए खेत के परिणाम मिले हैं, अग्निवेदिका मिली है, युगल समाधान मिला है। भू संरचना के आधार पर राजस्थान को कितने भागों में? चार भाग है। एक तो अरावली वाला हो गया, और पश्चिमी मरुस्थल हो गया, पूर्व का मैदान हो गया, दक्षिण का पठार हो गया। भारतीय महामरुस्थल में शामिल नहीं है, जैसलमेर है, बाड़मेर है, बीकानेर है, सीकर नहीं है। असत्य कथन को चुने। अरावली पर्वतमाला मरुस्थल के पश्चिम की ओर प्रसार को रोकती है, नहीं, पूर्व की ओर रोकती है। जैसे राजस्थान है ना, तो ये अरावली है, तो मरुस्थल को इधर पूर्व की ओर नहीं आने देती, ठीक है, धोरे वोरे आते नहीं है। गुरु शिखर की ऊंचाई 1722 है, माउंट आबू में है। अरावली राजस्थान के दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व दिशा की ओर जाती है। अरावली पर्वतमाला राजस्थान का सबसे उच्च भूभाग है, नो डाउट। राजस्थान देश का एकमात्र प्रदेश है जहां पांच प्रकार की जलवायु पाई जाती है। याद है ना आपको, उष्ण, उपोष्ण, उष्ण है उपोषण, वो आर्द्र, अति आर्द्र, उपार्द्र नहीं, वो शुष्क, अर्ध शुष्क, आर्द्र, अति आर्द्र और उपार्द्र, वो वो उपोषण उस तो वो कटिबंध हो गए उसके। तो जलवायु जैसे मरुस्थल में हो गई शुष्क, फिर अर्ध शुष्क अरावली वाला, फिर आर्द्र, अति आर्द्र, इस तरह से उपार्द्र। राजस्थान की भू संरचना और राजस्थान के कुल क्षेत्रफल का प्रतिशत को आधार मानते हुए असंगत को चुने। तो थार मरुस्थल इकसठ प्रतिशत है, अरावली नौ प्रतिशत है, पठार सात प्रतिशत है, मैदान तेईस प्रतिशत है, तेईस, तो दो नंबर पे ये है ट्वेंटी थ्री। पठार से संबंधित असुमेलित को चुने। तो मेसा जो है वो चित्तौड़गढ़ में है, याद रखना, मेसा का पठार चित्तौड़गढ़ में है, मेसा। लसाड़िया उदयपुर प्रतापगढ़, लसाड़िया, ऊपरमाल चित्तौड़गढ़ और भीलवाड़ा, ठीक है, भोराट उदयपुर और राजसमंद, ये इस प्रकार से पठार है, याद रखें इनको। असत्य कथन को चुने। चंबल नदी का संबंध उत्खात भूमि से है, यानी कि वहाँ गहरे खड्डे, बीहड़। हाड़ौती के पठारी क्षेत्र में अधिकांश मिट्टी लावा निर्मित मध्यम काली है, क्लियर है, बिल्कुल काली मिट्टी है। छप्पन का मैदान राजस्थान के पूर्व नहीं, राजस्थान के दक्षिण में है, माई नदी वाला। राजस्थान का पूर्वी मैदान चंबल, बनास, बाणगंगा सहायक नदियों से बना है। बंगाल की खाड़ी के अपवाह तंत्र में शामिल नहीं है, यानी बंगाल की खाड़ी की तरफ जाने वाली नदी में बनास तो है, चंबल है, पार्वती, परवन, काली सिंध, माई नहीं है, क्योंकि माई तो वो घूम के जाती है कच्छ के माई जो है खंबात की खाड़ी में जाती है। चंबल नदी से असंगत है। उद्गम विंध्याचल पर्वत मध्य प्रदेश के धार जिले से, राज्य की सबसे लंबी नदी है, कितनी है? नौ सौ छियासठ किलोमीटर है ना। और इसके बाद में वर्ष भर बहने वाली है ना, वर्ष ये बारहमासी, और चरणवती सहायक नदियाँ बनास, कांतली, बाणगंगा। तो ये इसमें बनास है, बाणगंगा इसकी नहीं है, इधर से कहाँ मिलती है, नहीं मिलती ना, और कांतली भी नहीं है, ठीक है, ये सीकर वाली है, ये खंडेला वाली। किस नदी का उद्गम राजस्थान में होता है? तो बनास का होता है, ठीक है, बनास का उद्गम होता है, बाकी माई का नहीं होता। बनास का कहाँ से होता है? खमनोर। और चंबल का नहीं होता और घग्गर का भी नहीं होता। बनास की सहायक नदी नहीं है, तो बनास जो है उसकी सहायक नदी कोठारी है, बेड़च है, खारी है, बाणगंगा नहीं है। इसकी एक ट्रिक भी है, मो को, मो को बेच खा, बेच खा मासी, मो को बेच का मासी बांडी, तो मोरेल, कोठारी, बेच मतलब बेड़च, खा, खारी, मा यानी नहीं मासी, मतलब ये मासी नदी है, तो मो को वो बेच का, इस टाइप के आप ट्रिक भी बना सकते हैं। पूर्णतः राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी, तो ये प्रश्न तो पहले कई परीक्षाओं में आया करता था बहुत बार, आजकल तो इसको भूल गए लगते हैं। तो राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी बनास है, ठीक है। आगे चलते हैं, असुमेलित को चुने। चंबल परियोजना चंबल पे है, माही बजाज इस पे है, बीसलपुर बनास नदी पे, सरदार सरोवर तो ये नर्मदा नदी के ऊपर है और यहाँ से नहर निकाल ली गई है और वो अपने जालोर, सांचौर और बाड़मेर वहाँ पर, और फंवारा सिंचाई योजना जो है ना वो उसमें लागू की गई है, ठीक है। गुलाबी नगर के साम नागरिक सामान्यतः किस नदी का पानी पीते हैं, यानी जयपुर के, तो बनास नदी जो है उससे बिसलपुर बांध है ना, उससे टोंक और जयपुर को पानी मिलता है, अजमेर को भी। झील से संबंधित असंगत, जयसमंद उदयपुर, ठीक है, जय ढेबर, इसको ऐसे तो ढेबर नाम भी है इसका, अन्ना सागर अजमेर, शीली शेड अलवर, गेप सागर। ये प्रश्न हर एग्जाम में पता नहीं क्या इनको बहुत प्रेम है इससे, अक्सर पूछा ही जाता है, गेप सागर, गेप सागर। अभी कॉलेज इलेक्शन पूछा गया और भी एग्जाम हुए थे ना अभी उनमें आ रहा है घूम फिर के, तो याद रखना। डूंगरपुर, गेप सागर, और एक और है गढ़सीसर, गड्डीसर, उसका भी पूछते हैं, वो है ना गड्डीसर या गढ़सीसर जैसलमेर उसका, तो ये आप दो ज़रूर याद रखना आप। विश्व की तो गेप सागर डूंगरपुर याद रखना, डूंगरपुर, ठीक है। विश्व की मीठे पानी की सबसे बड़ी मानव निर्मित झील तो जयसमंद हो जाएगी। रूफ टॉप जल संचयन यानी छत का जो पानी इकट्ठा करते हैं ना, और वाटर हार्वेस्टिंग, मूल समानता क्या है तो जल संरक्षण है। असत्य कथन को चुने। राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम की स्थापना कब हुई, इसको तो असत्य है, तो ये आपको छांटना है। ये उत्तर हमने इसमें दे रखे हैं, बिना उत्तर की पीडीएफ तो हमने इसको ये इसी फॉर्मेट में कर रखा है फिलहाल, ठीक है, तो रिवीजन के लिए है ये। तो एक अक्टूबर उन्नीस सौ चौंसठ, चौंसठ याद रखें, चौंसठ। न्यूनतम सड़कों की लंबाई धौलपुर, भारत का सबसे बड़ा रेलवे मॉडल कक्ष उदयपुर, सालासर बालाजी का मंदिर चूरू में है। असत्य कथन को चुने। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का उर्स रजब माह में नहीं लगता, लगता है रजब माह में। तो आप इसे याद रखें, बहुत बड़ा गजब उत्सव होता है, पूरे भारत से लोग आते हैं, तो रजब माह है। नाथ द्वारा के समीप मोलेला टेराकोटा तो प्रसिद्ध है। टेराकोटा क्या होती है? मिट्टी की मूर्तियां बनाने की कला। काष्ठ कला लकड़ी के लिए बस्सी चित्तौड़गढ़ प्रसिद्ध है, वो बेबाण वगैरह। और चीनी मिट्टी के बर्तनों में नीले रंग, ब्लू पोट्री और ब्लैक पोट्री आपको पता होगा। ब्लू पोट्री कहाँ की प्रसिद्ध है, ये कमेंट अब आप कर दो, काफ़ी देर हो गई। मुकुंदरा हिल राष्ट्रीय उद्यान, चौथा उद्यान फैलाव, कोटा चित्तौड़गढ़, कोटा और चित्तौड़गढ़।
असुमेलित को चुने। राष्ट्रीय मरु उद्यान तो इसमें ये नहीं है, जैसलमेर और बाड़मेर ही है। केलादेव करौली सवाई माधोपुर, सीता माता उदयपुर प्रतापगढ़ चित्तौड़गढ़, टाडगढ़ रावली पाली अजमेर राजसमंद। तो ये फैलाव भी थोड़ा थोड़ा याद रखना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि क्वेश्चन अब आजकल इतना सीधा नहीं आ रहे। बंद बारेठा तो ये भरतपुर है, ठीक है। और नमभूमि, नमभूमि वाला भी है ना, ये रामसर वाले में आता है ना, एक तो वो सांबर है, एक ये है। शेरगढ़ बारह, ताल छापर चूरू हमारे सुजानगढ़ के जस्ट नज़दीक ही। और सज्जनगढ़, एक सूचना और दे दूं आपको, सेकंड ग्रेड की अगर आप तैयारी कर रहे हैं और GK पेपर तैयार करना चाहते हैं पहले वाला, तो यस गुरु ऐप के ऊपर हमने कोर्स लॉन्च कर दिया है, जिसमें हम एक तो हस्तलिखित नोट्स तैयार कर रहे हैं, वो आपको संडे टू संडे अवेलेबल करवाएंगे, और फिर उन्हीं नोट्स में से अगले संडे सात दिन आपको समय मिलेगा उनको पढ़ने का, नोट्स बनाने का, लिखने का, डाउनलोड करके प्रिंट करवा लो जो इच्छा है, और फिर उनमें से सौ क्वेश्चन का हम टेस्ट लेंगे। तो तीस टेस्ट पेपर तीस भागों में बांटा है सिलेबस को, तीस टेस्ट पेपर होंगे, सौ सौ क्वेश्चन के तीन हज़ार क्वेश्चन प्लस नोट्स उसके हम बनाएंगे टॉपिक वाइज, सारगर्भित शॉर्ट नोट्स होंगे, इंपॉर्टेंट मेन मेन चीज़ें उसमें। तो इस तरह से हम पूरा सिलेबस आपके कवर करवाएंगे, और अभी दशहरा तक इसमें ऑफर भी है आपके सहयोग राशि में। सज्जनगढ़ उदयपुर, राजस्थान में नमभूमि वेटलैंड स्थल है, ये वापस आ गया ना अभी। तो केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, सांबर झील, ये दो है। अच्छा, तो बंद बारेठा जो है, बंद बारेठा वाला क्षेत्र उसमें नहीं है, इसका मतलब है ना। जोधपुर में है, सभी है, काजरी, आफरी, खेजड़ली। असुमेलित को चुने तो साइबेरियन क्रेन, तो इसका उत्तर हो जाएगा मुकुंदरा हिल राष्ट्रीय उद्यान, ये असुमेलित था उसमें। तो ये कहाँ पाया जाता है? केवलादेव में। उड़न गिलहरी सीता माता में, बाघ रणथंभौर वाले में, गोडावण राष्ट्रीय मरु उद्यान में। निम्नलिखित में से सबसे पश्चिम में स्थित राजस्थान के मानचित्र के अनुसार, अब मानचित्र आपको याद होना चाहिए, तो राष्ट्रीय मरु उद्यान सबसे पश्चिम में है, रावली टाडगढ़ ये तो अलवर वाला, वो ये अलवर क्या ये अरावली वाला, केवलादेव पूर्व में हो गया, रणथंभौर इधर हो गया। असत्य कथन, जावर से अबरक बड़ी मात्रा में, जावर में अबरक नहीं है, अबरक तो भीलवाड़ा है, तो जावर से शीशा जस्ता है। देबारी में जस्ता शोधक संयंत्र है।
चंदेरिया में सीसा जस्ता शोधक संयंत्र है, चक दे, याद रखना चक दे इंडिया, याद है ना। तो चंदेरिया, कपासन, देवारी, चक दे, तो यहाँ पे वो संयंत्र है, शोधक संयंत्र, यानी वो बड़ी बड़ी मशीनें हैं जहाँ पर सीसा जस्ता को शुद्ध किया जाता है। रॉक फास्फेट रासायनिक उर्वरक होता है, तो ये ज़्यादा फास्ट चलते हैं तो क्या होता है, पैर जाम हो जाते हैं, तो जाम, झामर कोटड़ा वहाँ पे पाया जाता है ये। इसे ट्रिक से हम याद करवाते हैं, कोशिश करेंगे नोट्स में भी हम ट्रिक बताएं जहाँ जहाँ ज़रूरत हुई वहाँ। पलाना, बरसिंहसर, कपूरडी, मेड़ता रोड, जैसलमेर में प्रमुख रूप से कौन सा कोयला? लिग्नाइट। तो याद रखें पलाना, बरसिंहसर, बीकानेर, कपूरडी, बाड़मेर, जालिपा कपूरडी, मेड़ता रोड और जैसलमेर में। असत्य कथन को चुने। राजस्थान का दूसरा super thermal power station Suratgarh, दूसरा नहीं पहला है सुपर थर्मल क्रिटिकल। बाड़मेर के गिरल में लिग्नाइट आधारित ताप विद्युत संयंत्र है, ठीक है। लिग्नाइट बुरा कोयला बोलते हैं इसको। तीन नंबर का है ए बी ली पी, ये कोयले के प्रकार याद रखना, ठीक है। ए बी लिपि, एंथ्रेसाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और पीट, ये एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर से ये सबसे घटिया। छबड़ा में भी कोयले पर आधारित है और वोलस्टोनाइट का उपयोग रंग उद्योग, कागज उद्योग, सिरेमिक में होता है। जास्पर, वोलस्टोनाइट ये ऐसे खनिज है जो राजस्थान में ही पाए जाते हैं सौ प्रतिशत। किस स्थान पर प्राकृतिक गैस आधारित विद्युत गृह नहीं है? प्राकृतिक गैस आधारित यहाँ नहीं है, यहाँ तो कोयला पाया जाता है। अंता में है, रामगढ़ में है, धौलपुर में है। कहाँ खनिज तेल नहीं पाया जाता? तो ऐश्वर्या जोधपुर नहीं है भाई, ये बाड़मेर है, ठीक है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आप ध्यान रखना, आरपीएससी भी पूछती है। ऑप्शन यहाँ एक ऐश्वर्या जोधपुर दे दिया तो हम क्या करते हैं विद्यार्थी हमने ऐश्वर्या देखता है कि है ये, तो ऐसे नहीं आगे क्या है वो ये भी ध्यान रखना है। मंगला, सादेवाला, बागेवाला, ये सब। असत्य कथन को चुने। भड़ला का संबंध पवन ऊर्जा नहीं भाई, पवन ऊर्जा नहीं है, सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा संयंत्र है ये एशिया का। रावत भाटा देश का दूसरा परमाणु विद्युत संयंत्र है, रावत भाटा चित्तौड़गढ़। राजस्थान का भौतिक स्वरूप जलवायु परिवर्तन पवन ऊर्जा के लिए उपयुक्त है, ठीक है। और बाड़मेर रिफाइनरी से होने वाला परिवर्तन बहुआयामी है। एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा कृषि फोरम सूरतगढ़ में है। असत्य कथन को चुने। जल पुरुष के नाम से राजेंद्र सिंह है। चना खरीफ की नहीं है, रबी की है चना, गेहूं, जौ, चना इत्यादि। बाजरे के उत्पादन में राजस्थान का स्थान है प्रथम है, और सरसों में भी प्रथम अभी रीट में आया था। कपास, गन्ना, तंबाकू व्यापारिक फसलें हैं क्योंकि इनका सीधा इस्तेमाल बेचने में किया जाता है, यानी कि भी खाने के लिए घर पे रख ली पूरी की पूरी। इंदिरा गांधी नहर से किस जिले में नहरी सिंचाई नहीं की जाती है? तो अलवर में नहीं की जाती, गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर है। राजस्थान राज्य कृषि विपणन बोर्ड की स्थापना किस वर्ष हुई थी? उन्नीस सौ चौहत्तर हुई थी, याद रखना।
कृषि विपणन में क्या शामिल है? प्रसंस्करण, भंडारण, उपज का परिवहन, उपयुक्त सभी है शामिल। तो दोस्तों 50 प्रश्न हम इस वीडियो में देखेंगे। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। क्या आगे वाले भी क्वेश्चन करवाएं इसके, कमेंट करें। धन्यवाद।